अस्सलाम वालेकुम। लास्ट में हमने देखा था vitreous डिटैचमेंट, जो पोस्टीरियर vitreous डिटैचमेंट थी, और मैंने आपको बताया था कि एक्चुअली क्या होता है, वो क्यों हो जाती है, क्योंकि वहाँ पे एक सिनकाइटिक फ्लूइड आ जाता है, वो हमारे कोराइड से भी आ सकता है, वो रेटिना से भी आ सकता है, वो आके हमारे सेपरेट कर देता है पोस्टीरियर हाइलॉइड मेम्ब्रेन को, ठीक है, फ्रॉम the retina. Retina की जो इंटरनल लिमिटिंग मेम्ब्रेन होती है उसके दरमियान में ये आके फ्लूइड इकट्ठा हो जाता है, जिसकी वजह से जो है पेशेंट को पोस्टीरियर पोस्टीरियर vitreous डिटैचमेंट हो जाती है। उसकी कॉम्प्लिकेशन हमने डिस्कस की थी कि उसकी कॉम्प्लिकेशन में रेटिनल टीयर हो सकता है, रेटिनल हेमरेज हो सकता है, vitreous hemorrhage हो सकता है। और हमने उसका पैथोग्नोमिक साइन देखा था, जो कि मैंने आपको बताया था कि अगर ये नहीं होगा तो हम कभी भी नहीं कहेंगे कि ये vitreous डिटैचमेंट है। और वो एक रिंग थी, ओपे ओपेक सी रिंग हमें नज़र आ रही थी पीछे, जो कि एक्चुअली हमारे पास जो है प्रेजेंट कर रही थी कि a ring of attachment of the vitreous to the optic disc, ठीक है। सो ये आपके पास एमसीक्यू भी था कि ये वीज रिंग जो है एक्चुअली आपको जो है वो नज़र आती है, ठीक है। So now we are going to discuss about the vitreous hemorrhage, which was actually the complication of the posterior vitreous detachment. और इसके अलावा बहुत से और भी कॉजेज़ हो सकते हैं vitreous hemorrhage के, ठीक है। तो vitreous hemorrhage होता क्या है? सिंपल सी बात है कि जब हम vitreous कैविटी जो हमारी आई की बॉल की होती है उसमें अगर हम ब्लड को देख लें, ठीक है, ब्लड की एक्यूमुलेशन अगर उसमें हो जाए तो उसको हम vitreous hemorrhage कहते हैं, ठीक है। vitreous hemorrhage vitreous कैविटी में जब एक्यूमुलेशन ऑफ ब्लड हो जाता है तो उसको हम vitreous hemorrhage कहते हैं। और बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ ये कि it is a very common cause of sudden visual loss, ठीक है। सडन विजुअल लॉस बहुत ही कॉमन कॉज है और यह आपके बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ भी है, बहुत important clinically point of view से इंपॉर्टेंट भी है कि हमने फिर इसको एमरजेंसी में ट्रीट करना होता है, ठीक है। इसको हमने इमरजेंसी में जो है वो ट्रीट करना होता है पेशेंट को, because हमारी जो आई के पेशेंट्स होते हैं ना, उनको आ, उनको हमने आ, जो है वो ठीक है वो आते रहते हैं, बहुत से आई के पेशेंट्स आते हैं, लेकिन हमारा जो मेन काम होता है हमारे ऑफ्थेल्मोलॉजिस्ट का वो यही होता है ना कि वो पेशेंट्स को अंधा होने से बचाएं, ठीक है। सो आँख जो है ना, आँख है तो ज़िंदगी है, आँख नहीं है तो ज़िंदगी नहीं है, विजन है तो ज़िंदगी है, ठीक है। सो एक्चुअली अगर हमारे vitreous hemorrhage किसी पेशेंट में हम देख लेते हैं vitreous कैविटी में एक्यूमुलेशन ऑफ ब्लड को, तो ये सडन विजुअल लॉस करवा सकता है and it is a very common cause, मतलब कि पेशेंट्स में ये हो जाए तो उसकी वजह से बहुत कॉमनली ये हो जाता है कि पेशेंट को सडन विजुअल लॉस हो जाए। So I am stress I am stressing this point actually because it is emergency, okay. So what are its types, तो हम इसको डिस्कस कर लेते हैं कि इसकी दो टाइप्स होती हैं, प्री रेटिनल हेमरेज होता है और एक होता है इंट्राजेल हेमरेज, ठीक है। प्री रेटिनल हेमरेज या इसको हम दूसरा नाम देते हैं सब हाइलॉइड हेमरेज, ठीक है। इसके नाम से आपको पता चल रहा है कि ये जो हेमरेज होगा ये प्री रेटिनल है, मतलब कि जो आपका रेटिना है, ठीक है, जो आपका रेटिना है उसके जो है आगे, ठीक है, वहाँ पे ये हेमरेज होगा। तो इसको हम सब हाइलॉइड भी कह देते हैं because जो हाइलॉइड मेम्ब्रेन होती है, पोस्टीरियर हाइलॉइड मेम्ब्रेन vitreous की, उसके ये नीचे होता है, ठीक है, और हमारे रेटिना के जो है वो आगे होता है, तो इसको हम प्री रेटिनल हेमरेज कहते हैं।
और दूसरा ये हो सकता है कि इंट्रा जेल हेमरेज मतलब कि vitreous जो हमारे पास एक्चुअली वो जेल ही है ना तो उसके अंदर जो हेमरेज हो जाता है। सो फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल हम डिस्कस करते हैं इसके कॉजेज़ ठीक है? तो इसके कॉजेज़ आपको आने चाहिए, ये इंपॉर्टेंट है। कॉजेज़ इसके क्या क्या हैं? हेमरेज जो हमारे पास होता है, वो कहाँ से आ सकता है? Vitreous में जब हम हेमरेज देख लेते हैं तो इसको हम जो है वो इस हेमरेज जो है, जैसे हम देखते हैं तो अब हम क्या कंसिडर कर सकते हैं कि, कि क्यों हो गया? ये Vitreous Hemorrhage क्यों हो गया? क्यों हमें vitreous के अंदर जो है ब्लड कलेक्शन मिल रही है? तो रप्चर ऑफ नॉर्मल वेजल्स हो सकती है, जो वहाँ पे वेजल्स हैं वो रप्चर की, उनमें से ब्लड बाहर आ गया। एबनॉर्मल ब्लड वेसल्स हो सकती हैं, इन्फ्लेमेशन हो सकती है, ठीक है। अगर हम बात करें कोई भी हमारा रेटिना में या कोराइड के अंदर कोई पैथोलॉजी चल रही थी, उसकी वजह से हो सकता है कि वहाँ से ब्लड आ गया, ठीक है। या हमारे पास सबसे पहले हम अब ये फोर हमारे पास जो है ना कॉजेज़ हो सकते हैं, या तो रप्चर ऑफ नॉर्मल वेसल्स हो गया, या एबनॉर्मल ब्लड वेसल्स बनी, इन्फ्लामेशन ऑफ वेसल हो गया, या हमारे पास रेटिना और कोराइड में कोई पैथोलॉजी थी। सबसे पहले हम बात करते हैं कि जो हमारी नॉर्मल वेसल्स हैं वो रप्चर किस किस केस में होती हैं, ठीक है। फॉर एग्जांपल अभी हमने डिस्कस किया पोस्टीरियर vitreous डिटैचमेंट में या vitreous ट्रैक्शन में। ट्रैक्शन क्या होता है कि एक खिंचाव पड़ा था vitreous पे तो उसकी जो वेजल्स हैं उस वो रप्चर हो गई, ठीक है। इसके अलावा ट्रॉमा टू द आई, ये भी बहुत कॉमन कॉज है, आपको खुद पता है कि अभी हमने जो है वो अभी हमने जो है वो अभी डिस्कस की ऑक्यूलर इंजरीज, उसमें ब्लंट और परफोरेटिंग इंजरीज डिस्कस की और उसमें हमने देखा था कि उसकी क्लिनिकल फीचर्स में Vitreous Hemorrhage हमें नज़र आ रहा था, ठीक है। सो वो एक्चुअली क्या था कि उसमें यही था ना कि एकदम से पेशेंट को ट्रॉमा हुआ, चोट लगी आई बॉल के ऊपर, ब्लंट ट्रॉमा हो गया या कोई भी किसी भी तरह से बॉल लगा और अंदर vitreous की जो वेजल्स हैं वो नॉर्मल वेजल्स हैं वो एक्चुअली रप्चर हो गई और वहाँ पे ब्लड आ गया, ठीक है। इसके अलावा पेशेंट जो ब्लीडिंग डिसऑर्डर्स के होते हैं, हीमोफीलिया के पेशेंट्स, उनके अंदर भी हो सकता है हेमरेज, ठीक है। सेकेंडली हम बात करते हैं एबनॉर्मल ब्लड वेसल्स की। एबनॉर्मल ब्लड वेसल्स जो हमने आई के पॉइंट ऑफ व्यू से देखी है वो यही देखी है ना कि नियो वैस्कुलराइजेशन जो पेशेंट्स के अंदर हो रही होती है। नियो वैस्कुलराइजेशन का जो फिनोमेना होता है ना वो आपने याद रखना है, जैसे ही हमारी कोई भी जब ब्लड सप्लाई कॉम्प्रोमाइज़ होगी ना किसी भी एरिया की, इस्कीमिया होगा, तो उसकी वजह से हमारी जो बॉडी होती है वो कहती है कि यहाँ पे हम जो है न्यू वेजल्स बनाना शुरू कर देते हैं ताकि जो इस्कीमिया हुआ हुआ है, जो ब्लड वेसल्स ऑलरेडी प्रेजेंट थी वो ब्लड सप्लाई करने के काबिल नहीं रही, यहाँ पे न्यू वेसल्स की ज़रूरत है। अब जो न्यू वेसल्स आती हैं वो बड़े सुपरमैन बन के आती हैं कि चलो हम ब्लड सप्लाई कर देंगे, लेकिन वो इतनी लीकी होती हैं, इतनी फजूल किस्म की आर्टिफिशियल किस्म की बनती हैं ना कि वो जो है ना लीकी होने की वजह से ब्लीड बहुत जल्दी करना शुरू हो जाती हैं, तो उसकी वजह से भी हमें Vitreous Hemorrhage मिल सकता है। अब यहाँ पे हमारे पास जो है वो दो तरह से हो सकता है, या तो रेटिनल न्यू वैस्कुलराइजेशन हो सकती है या हमारे पास कोराइडल न्यू वैस्कुलराइजेशन हो सकती है। रेटिनल न्यू वैस्कुलराइजेशन हमने रेटिना के चैप्टर में जो है वो पढ़ा होगा, पढ़ा।
कि डायबिटिक रेटिनोपैथी के केस में, इसके अलावा रेटिनल वेन ऑक्लूजन के केस में, ठीक है, sickle cell retinopathy, hypertensive retinopathy, ये कुछ आपके पास टर्म्स हैं जो आपके पास दी हुई हैं बुक में। ये सब हमारे पास रेटिनल नियोवैस्कुलराइजेशन की वजह से जो है वो वहाँ पे हेमरेज हो रहा था। इसके अलावा कोराइडल नियोवैस्कुलराइजेशन, ठीक है, कोराइडल नियोवैस्कुलराइजेशन जो होती है ये भी हमारे पास एज रिलेटेड मैक्यूलर डीजनरेशन की वजह से, या हाई मायोप्स जो होते हैं ना, हाई मायोप्स एक्चुअली होते क्या हैं आपको पता है ना, आई हाई मायोपिया के केस अगर आप देखें तो उसमें क्या होता है कि जो आई बॉल होता है ना उसकी एक्सियल लेंथ, कुछ लोग होते हैं जिनमें जो मायोपिया होता है उसका कॉज ये होता है कि आई बॉल की जो एक्सियल लेंथ होती है वो बहुत ज़्यादा होती है। तो वो जो आई बॉल की आई बॉल इतना बड़ा होता है कि वो इतना मतलब जब खिंचाव पड़ता है ना हमारे ब्लड वेसल्स पे तो वो टूट जाती हैं, ठीक है। सो, उस केस में भी यहाँ मायोप्स के केस में अगर हम एबनॉर्मल ब्लड वेसल्स की बात करें तो नियोवैस्कुलराइजेशन की, तो वो ये होता है कि जो मायोप्स होते हैं मोस्टली जो जेनेटिकली अगर जिनकी मायोपिया हो तो उनमें जो है पैथोग्नोमिक मतलब पैथोलॉजी होती है उनके अंदर, अंडरलाइंग पैथोलॉजी होती है ऑप्टिक डिस्क की भी, ठीक है। सो वहाँ पे नियोवैस्कुलराइजेशन की वजह से हेमरेज हो सकता है, तो ये आपने याद रखना है। इसके अलावा inflammation of vessels, for example vasculitis का केस है या एल्स डिसीज़ है, in short inflammation of vessels की वजह से वहाँ पे हेमरेज हो सकता है। फोर्थ जो हमारे पास लास्ट चीज़ होती है वो ये कि हमारे रेटिना या कोराइड में कोई पैथोलॉजी पड़ी हुई थी जिसकी वजह से ये हो गया। फॉर एग्जांपल कोट्स डिजीज़ है, मैक्रो एन्यूरिज्म्स बने हुए थे, ट्यूमर्स थे, ठीक है, for example retinoblastoma and melanoma वगैरह थे, तो उसकी वजह से क्या हो गया कि वहाँ पे हेमरेज हो गया। सो कॉजेज़ में आपने चार तरह से याद रखना है कि इन्फ्लेमेशन हो सकती है वेजल की, या न्यूवैस्कुलराइजेशन हो सकती है, या नॉर्मल वेजल्स ब्रेक कर गई, नॉर्मल वेजल्स किस केस में ब्रेक कर दिया उसमें ट्रॉमा बहुत इंपॉर्टेंट कॉज है। इसके अलावा जो है रेटिना या कोराइड में अंडरलाइंग पैथोलॉजी थी, ठीक है। फिर उन्होंने एक नोट दिया हुआ है आपके पास कि मोस्ट कॉमन कॉजेज़ जो होते हैं वो हमारे पास vitreous hemorrhage के दो होते हैं, एक डायबिटिक रेटिनोपैथी है और दूसरी है हमारी रेटिनल टीयर, ठीक है। सो ये आपके सिनेरियो में ऐड कर सकते हैं, ये नोट इन्होंने इसलिए रखा हुआ है कि मोस्ट कॉमन कॉजेज़ ये हैं, तो सिनेरियो में आपके आपके पास जो है वो ये आएगा कि डायबिटिक रेटिनोपैथी के रेटिनल टीयर के मोस्टली जो पेशेंट्स होंगे वो आएंगे, ठीक है। फिर हम क्लिनिकल फ़ीचर्स की बात करते हैं तो क्लिनिकल फ़ीचर्स जो हैं वो क्या होंगे, सिम्टम्स क्या होंगे। अभी मैंने आपको पीछे भी बताया था पोस्टीरियर रेटिनल डिटैचमेंट के केस में, उसमें पेशेंट कह रहा था ना आपको कि मुझे मक्खियाँ नज़र आ रही हैं, ठीक है, तो फ्लोटर्स। लेकिन यहाँ पे जो vitreous डिटैचमेंट और vitreous hemorrhage के केस में डिफरेंस क्या होता है फ्लोटर्स का, कि यहाँ पे जो हमारे पास एक केस होता है ना मोस्टली वो ये होता है कि जब छोटा सा हेमरेज हो ना, हेमरेज अगर छोटा सा हो, स्मॉल सा हेमरेज हो, तो एकदम से वहाँ पे हेमरेज हुआ, खुद सोचे फॉर एग्जांपल एकदम से वहाँ पे हेमरेज हुआ, थोड़ा सा हो गया, उसकी वजह से सडन ऑनसेट ऑफ फ्लोटर्स होंगे, ठीक है। खुद सोचें कि पेशेंट की आंख के अंदर जो है वो हेमरेज हुआ, ठीक है, और उसको क्या नज़र आएगा, मक्खियाँ ही नज़र आएंगी ना, वो कहेगा मेरी आंखों के आगे पता नहीं क्या आ गया, ठीक है। सो ये आपके पास होता है। देखिए vitreous डिटैचमेंट के केस में ना वो उसकी जो हिस्से होते हैं ना छोटे छोटे, वो अभी इतनी जल्दी नहीं आते, वो टूटते नहीं हैं इतनी जल्दी, वो आहिस्ता आहिस्ता ही आएंगे टूट टूट के। लेकिन यहाँ पे हेमरेज क्योंकि अचानक हो गया, सो मतलब मोस्टली एक्यूट केसेस ही होते हैं हेमरेज के, so sudden onset of floaters होंगे। सेकेंडली हम बात करते हैं जो कि आपका जो इंपॉर्टेंट पॉइंट है वो ये होता है कि मैंने आपको पहले भी बताया कि पेशेंट की जो विजन लॉस होना शुरू हो जाता है उसको, sudden onset of vision loss, और ये विजन लॉस होता है पेनलेस होता है, पेशेंट को कोई पेन नहीं हो रही होती, ठीक है। So when haemorrhage is massive, अगर तो हेमरेज स्मॉल था तो जस्ट फ्लोटर्स नज़र आ रहे थे, अगर हेमरेज मैसिव था तो उसकी वजह से फिर याद रखना है कि sudden onset of painless loss of vision है, इसलिए ये इमरजेंसी केस है। सिम्टम्स ये हो गए, डिपेंडिंग अपॉन हेमरेज छोटा है या बड़ा है, छोटा है तो फ्लोटर्स है, बड़ा है तो लॉस ऑफ विजन, ठीक है। फिर हम साइंस की बात करते हैं। साइंस में सबसे पहले हम पेशेंट आपके पास आया रेटिनल हेमरेज का, तो आपने जो है उस वो आपको बता रहा है कि मुझे फ्लोटर्स नज़र आ रहे हैं, ठीक है, या वो आपको ये बता रहा है कि मुझे ना एकदम से नज़र आना बंद हो गया, ठीक है, मुझे कोई पेन नहीं हो रही, और आप कहते हो इधर आओ मैं स्नेलन्स चार्ट में देखूँ तुम्हें क्या नज़र आ रहा है, तो उसकी जो विजुअल एक्विटी होती है वो कम हुई होती है, ठीक है। उसके बाद हम करते हैं डिस्टेंट डायरेक्ट ऑफ्थेल्मोस्कोपी, जिसमें जो है हमें क्या नज़र आता है, जैसे मैंने आपको ये इधर रेड सा स्पॉट भी नज़र दिखाया हुआ है बना के रेड पॉइंटर से, कि रेड कलर का ना आपको जो है वो ग्लो नज़र आता है, ठीक है, क्योंकि हेमरेज है ना तो इस वजह से। तो अगर तो स्मॉल हेमरेज है तो आपको जो रेड ग्लो है उसमें ब्लैक कलर की ओपेसिटीज़ नज़र आती हैं, ठीक है। अगर तो स्मॉल हेमरेज है, मैंने आपको बताया, अगर तो स्मॉल हेमरेज है तो आपको रेड कलर का ग्लो नज़र आता है, ठीक है। आप ऑफ्थेल्मोस्कोप से देख रहे हैं, ऑफ्थेल्मोस्कोप का दूसरा नाम फंडोस्कोप भी होता है, इससे आप फंडस को देखते हैं, ठीक है। तो फंडस को जब आप देख रहे होंगे इधर से ऑफ्थेल्मोस्कोप से, तो आपको जो है जब हेमरेज मतलब हुआ होगा पेशेंट को, तो आप जो हैं उसकी आपको नज़र आएगा कि एक रेड ग्लो है और उसके अंदर छोटी छोटी ब्लैक ओपेसिटीज़ हैं, शेडोज़ हैं, ठीक है। और अगर तो मैसिव हेमरेज होता है ना, अगर तो मैसिव हेमरेज होता है, जिस केस में मैंने आपको बताया कि वहाँ पे sudden painless loss of vision होता है, उस केस में रेड ग्लो नहीं होता, ठीक है, इंपॉर्टेंट पॉइंट है। अगर तो थोड़ा सा हेमरेज है तो रेड ग्लो के अंदर आपको ओपेसिटीज़ ब्लैक कलर की नज़र आएंगी, लेकिन अगर मैसिव हेमरेज है तो आपको लॉस ऑफ रेड ग्लो नज़र आएगा, ठीक है। तो ये देखिए बहुत ही इंपॉर्टेंट, मतलब बहुत ही आसान सी चीज़ है, इसका कॉन्सेप्ट बहुत ही ईजी है। स्मॉल हेमरेज है तो मैंने आपको बताया कि आपको फ्लोटर्स नज़र आएंगे, ठीक है, फ्लो पेशेंट को फ्लोटर्स नज़र आएंगे, आपको नहीं फ्लोटर्स नज़र आएंगे, आपको तो अंदर छोटी छोटी वो चीज़ें ही नज़र आएंगी ना जो आप अभी ऑफ्थेल्मोस्कोप से देख रहे हैं।
ठीक है, छोटा सा हेमरेज था, आपने ऑफ्थेल्मोस्कोप से देखा तो आपको रेड ग्लो नज़र आ रहा है, जो हमारे अंदर नॉर्मल है, हमारे अंदर भी रेड ग्लो होता है, लेकिन हमारे अंदर ये ओपेसिटीज़ ब्लैक कलर की नहीं नज़र आती। यहाँ पे जो ब्लैक कलर की ओपेसिटीज़ नज़र आ रही हैं, ये दरअसल पेशेंट के अंदर कोई मसला हुआ हुआ है, ठीक है, वो चीज़ें टूट टूट के अंदर गिरी होती हैं, उसकी वजह से ओपेसिटीज़ नज़र आती हैं। लेकिन जो मैसिव हेमरेज होता है उसमें क्योंकि वो रेड ग्लो जो होता है वो ख़त्म हो जाता है, लॉस ऑफ रेड ग्लो हो जाता है, ठीक है। So it is an important thing. Thirdly, आप जो है ऑफ्थेल्मोस्कोप से के बाद आप पेशेंट को कहते हो इधर आओ, स्लिट लैंप की एग्जामिनेशन करनी है, ठीक है। तो स्लिट लैंप के ऊपर उसको बैठा के उसकी जो है वो जब आप देखते हो तो पीछे आपको Vitreous Hemorrhage नज़र आ जाता है। फिर आप अल्ट्रासाउंड करते हो, आपको पता है आई का जो अल्ट्रासाउंड होता है उसको हम बी स्कैन कहते हैं। बी स्कैन से भी आप Vitreous Hemorrhage को डिटेक्ट कर लेते हो। तो विजन आप स्नेलन चार्ट से देख लिया आपने, आपने उसकी ऑफ्थेल्मोस्कोपी कर ली, आपने उसकी जो है वो स्लिट लैंप एग्जामिनेशन से देख लिया, आपने उसका बी स्कैन कर लिया, आपको कंफर्म हो गया कि पेशेंट के अंदर Vitreous Hemorrhage हुआ हुआ है, ठीक है। अब क्या हो सकता है इसके फेट में? ये हो सकता है कि जो हेमरेज हुआ हुआ है ये कम्प्लीटली एब्जॉर्ब कर जाए या ऑर्गेनाइज हो जाए, या इसके अलावा गोस्ट सेल ग्लोकोमा है वो हो सकता है। ये मैं अभी आपको बताती हूँ क्या होता है, ठीक है। तो ये कुछ चीज़ें ये आपने पढ़ लेनी है। ट्रीटमेंट जो है वो आपका यूक्यू है, मैं जल्दी से आपको बता देती हूँ ट्रीटमेंट। तो ट्रीटमेंट में जैसे ही पेशेंट, मैंने आपको बताया इमरजेंसी का पेशेंट होता है, इसको आपने इमरजेंसी ट्रीट करना होता है। लेकिन बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि आपने पेशेंट की सर्जरी उसी टाइम नहीं कर देनी, ठीक है। सर्जरी ये नहीं है आपने हेमरेज देखा तो आपने कहना इधर आओ मैं तुम्हारा हेमरेज निकाल देता हूँ, नहीं, आपने सर्जरी नहीं करनी। आपने सबसे पहले उसको कंजर्वेटिव ट्रीटमेंट देना है, आपने उसको बेड रेस्ट करवानी है, उसको कहना है कि उसका जो सर है उसको एलिवेट करना है। ये हमने हाइफीमिया का जब ट्रीटमेंट किया था उसमें भी हमने यही किया था। क्यों किया, क्यों हमें उसका हेड एलिवेट करना होता है? ताकि वो जो ब्लड है वो सेटल नीचे की तरफ हो जाए, हेमरेज हुआ हुआ है ना, ब्लड जो है वो नीचे सेटल हो जाए, ठीक है। फिर हमने बायलेटरल आई पैचिंग कर देनी है ताकि वो जो स्ट्रेनिंग है, प्रेशर है वो ज़्यादा ना हो जाए और फर्दर कॉम्प्लिकेशंस ना हो, ठीक है। Because अंदर जो प्रेशर जो है वो ज़्यादा हो रहा है हेमरेज की वजह से, तो हमने बायलेटरल आई पैचिंग कर देनी है, ठीक है। सो ये हमने क्यों किया, कंजर्वेटिव ट्रीटमेंट क्यों किया? Because हमने अभी एक फेट पढ़ा था इसका कि ये स्पॉन्टेनियसली रिजॉल्व कर जाता है, ये हेमरेज जो होता है ये स्पॉन्टेनियसली रिजॉल्व खुद ही कर जाता है, ठीक है। सो वी सी कि वेदर हम जो है ये कंजर्वेटिव ट्रीटमेंट देते हैं, हम उसका जो है वो हेड एलिवेट करके रखते हैं, हम उसकी पैचिंग करते हैं और ये देखते हैं कि वो जो है खुद ही ठीक हो जाए। फिर हम एंटी वीईजीएफ दे देते हैं because new vascularisation का केस में हमने देखा कॉजेज़ की, कॉजेज़ में। इसके अलावा हम जो है वो ट्रीटमेंट ऑफ द कॉज करते हैं, अगर पेशेंट का ट्यूमर है तो उसको ट्रीट करते हैं, अगर तो सिस्टमिक डिजीज़ है उसको ट्रीट करते हैं, इन्फ्लेमेशन है उसको ट्रीट करते हैं, ठीक है। विट्रेक्टमी कर देते हैं। विट्रेक्टमी मैंने आपको बताया उसी वक्त नहीं करनी, पेशेंट को पहले कंजर्वेटिव ट्रीटमेंट दे के देखता है, उसको ऑब्जर्व करना है। अगर तो उसकी तीन मंथ्स के अंदर अंदर भी Vitreous Hemorrhage क्लियर नहीं हो रहा, तीन महीने उन्होंने लिखा है, कि तीन महीने इंतज़ार करना है Vitreous Hemorrhage को देखना है कि वो क्लियर जो है वो तीन महीने के अंदर अंदर हो रहा है कि नहीं। तीन महीने के अंदर अगर आपको देखें विट्रेक्टमी आप कब करते हो, विट्रेक्टमी होता क्या है मैं आपको बताती हूँ। इसमें हमने vitreous को रिमूव कर देना होता है और उसके जगह पे हमने कोई आ, मतलब आ, जो है वो <clears throat> उसके अंदर जो है हमने कोई डाल देना होता है, उसकी अल्टरनेटिवली ना हमने वो डाल देना होता है विस्कोइलास्टिक सब्सटेंस, ठीक है। सो विट्रेक्टमी जो है हमने तब करनी है जब हमारा Vitreous Hemorrhage तीन महीने हो गए हैं अभी तक क्लियर नहीं हो रहा, या नियोवैस्कुलराइजेशन ऑफ the iris हो गई या या गोस्ट सेल ग्लोकोमा हो गया। गोस्ट सेल ग्लोकोमा की बात करते हैं। इसमें होता क्या है कि जो हमारे आरबीसीज होते हैं ना, ये मैंने आपको रेड कलर के पॉइंटर से बताए भी हुए हैं कि आरबीसीज थे, अब वो जब आहिस्ता आहिस्ता वो मतलब उनका पिगमेंट लॉस, वो पड़े पड़े रहते हैं ना अंदर आरबीसीज, तो जब उनके पिगमेंट लॉस हो जाता है तो ऐसे वो नज़र ही नहीं आते, ऐसे लगता है भूत हैं, मतलब कि वो नज़र नहीं आते, भूत होते हैं ना, हमें नज़र नहीं आते आंखों से। तो वो आरबीसीज पहले थे, जब उनके लॉस ऑफ पिगमेंट्स हो जाएंगे तो ऐसा लगता है जैसे वो नहीं है वहाँ पे, लेकिन वो वहाँ पर होते हैं, ठीक है। सो जिन भी ऐसे होते हैं ना, भूत जो होते हैं वो ऐसे होते हैं होते हैं हमारे इर्द गिर्द, लेकिन हमें नज़र नहीं आते। तो आरबीसीज वहाँ होते हैं लेकिन लॉस ऑफ पिगमेंट्स की वजह से वो नज़र नहीं आते, इस वजह से हमको कहते हैं गोस्ट सेल्स, ठीक है। और गोस्ट सेल्स ग्लूकोमा मीन्स कि आरबीसीज जब आके हमारे ट्रेबेकुलर मेशवर्क में फंस जाएंगे या हमारे आयरिस के ऊपर आ जाएंगे, सॉरी आरबीसी उधर जाके फंस जाएंगे तो उसकी वजह से ग्लोकोमा हो जाएगा। और दूसरी बात मैंने आपको नियोवैस्कुलराइजेशन ऑफ the iris हो सकती है, तो उस केस में भी ग्लोकोमा हो सकता है। ट्रीटमेंट आपने याद रखना है, कंजर्वेटिव ट्रीटमेंट, एंटी वीईजीएफ, फिर आपने क्या दिया, ट्रीटमेंट ऑफ the cause किया और विट्रेक्टमी आपने की जब पेशेंट तीन महीने से ठीक नहीं हो रहा, नियोवैस्कुलराइजेशन ऑफ आयरिस हो गया या ग्लोकोमा के केस होता जा रहा है, ठीक है। तो this is all about the vitreous chapter.